Hello learners, welcome to ias MARATHON. काफ़ी टाइम के बाद कंटिन्यू कर रहे हैं, laxmikant की सीरीज़ है। अब इसको नॉन स्टॉप चलेगी जब तक खत्म नहीं हो जाती, ठीक है। इसकी इसी के साथ एनसीईआरटी की भी चलेगी। सो काफ़ी ठंड है ईस्ट राजस्थान में, सिक्स सिक्स डिग्री सेल्सियस से भी कम टेम्परेचर चला गया है एंड uh, उसमें रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ओके, सो सपोर्ट करना और शेयर करो जितना हो सके। सो इमरजेंसी प्रोविजंस आज हम देखेंगे, चैप्टर सिक्सटीन है ये laxmikant का। तो part eighteen of the Indian constitution, article 352 से लेकर के थ्री सिक्सटी तक इसके बारे में प्रोविजंस किए हुए हैं। बनाए क्यों गए थे ये? इसलिए बनाए गए थे कि एबनॉर्मल सिचुएशन में सेंट्रल गवर्नमेंट सिचुएशन को इफेक्टिवली मैनेज कर सके। ओके, और रैशनैलिटी ये थी कि कंट्री की sovereignty, unity, integrity and security को सेफ गार्ड प्रोवाइड कराया जाए और कंट्री का डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम अकॉर्डिंगली चलता रहे। ओके, और कॉन्स्टिट्यूशन का भी प्रोटेक्शन इसके अंदर एक बेसिक टेनेट्स था। तो Emergency के टाइम पे सेंट्रल गवर्नमेंट ऑल पावरफुल हो जाती है, स्टेट्स सेंट्रल के कंट्रोल में चल जाते हैं और फेडरल स्ट्रक्चर ख़त्म हो जाता है एंड यूनिटरी यूनिटरी स्ट्रक्चर बन जाता है कंट्री का without a formal amendment in the constitution. So अगर कभी आपसे कोई पूछे कि क्या हमारे नेशन में, इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐसा कोई प्रोविजन है क्या कि जिससे कंट्री का जो फेडरल स्ट्रक्चर है वो यूनिटरी कन्वर्ट हो सकता है, तो एब्सोल्युटली हो सकता है। कब? Emergency के टाइम पे। ओके, सो ये बहुत ही यूनिक फीचर है Indian constitution का। सो, इसके कॉन्टेक्स्ट में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ये आ, अपना स्टेटमेंट दिया था in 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 protection to this provisions. उन्होंने कहा था कि शॉर्ट में समझा देता हूँ कि यूएसए का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल वन है, एब्सोल्यूट फेडरल है, वो कभी भी यूनिटरी नहीं हो सकता चाहे कोई भी कंडीशन आए। लेकिन इंडिया का फ्लेक्सिबल है, अकॉर्डिंग इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग यूनिटरी हो सकता है और फेडरल हो सकता है। ओके, नॉर्मल टाइम में फेडरल रहेगा, Emergency के टाइम पे यूनिटरी हो जाएगा। तो ये डॉक्टर अंबेडकर का स्टेटमेंट। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तीन तरह की Emergency बताई गई है। पहली आती है आपके article 352 के अंदर, ऑल नोज एक Emergency, लेकिन national Emergency जिसको हम बोलते हैं। 356 के अंदर आती है आपके प्रेसिडेंट्स रूल और स्टेट्स रूल भी आप बोल सकते हैं। एंड आर्टिकल 360, और तो अभी तक इसका इस्तेमाल तो हुआ नहीं, it is financial emergency. Okay, so grounds देख लो, ग्राउंड्स इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। ओके, uh, सबसे पहले जो आपका article 352 है उसके अंदर due to war, external aggression and armed rebellion. पहले आर्म्ड रिबिलियन नहीं था गाइस, पहले इंटरनल डिस्टर्बेंसेस था जो कि चेंज कर दिया गया बाय द। चलो मुझे बताओ कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था, सबको पता है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ मैं, आप उसके आंसर भी नहीं करते और अब मैं चाहता हूँ आप उसके आंसर करें। ओके राइट, सो इस तरीके के अगर ग्राउंड्स में Emergency लगाई जाती है तो वो National Emergency होती है। ओके, सेकंड आपका आर्टिकल 356, इसके अंदर अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी स्टेट के अंदर फेल हो जाती है तो आपका प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है उस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर। इसको कॉन्स्टिट्यूशनल Emergency भी बोलते हैं एंड स्टेट Emergency भी बोलते हैं। ओके, हालाँकि कॉन्स्टिट्यूशन में मैं बता दूँ कि Emergency वर्ड का इस्तेमाल नहीं हुआ, ओके, मतलब इस वाली सिचुएशन के लिए। और यस पर्टिकुलरली बता रहा हूँ इस वाली सिचुएशन के लिए फेलियर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी के लिए Emergency वर्ड यूज़ नहीं हुआ, इसलिए इसको प्रेसिडेंट्स रूल ही बोला जाता है। Final because of financial stability और इंडिया का जो क्रेडिट सिस्टम है अगर उसके अंदर कोई दिक्कत आती है, थ्रेट होता है, तो तब फाइनेंशियल Emergency लगाई जाती है। अब इसको डिटेल में पढ़ लेते हैं। सबसे पहला आता है आपका आ, कि ग्राउंड्स ऑफ डिक्लेरेशन क्या हो सकता है National Emergency article 352 के अंदर, ठीक। तो article 352 के अंदर है, इसके ग्राउंड्स ऑफ डिक्लेरेशन है अगर इंडिया की सिक्योरिटी, इसकी यूनिटी इंटीग्रिटी पर थ्रेट है, कैसे होगा, वॉर या फिर कोई एक्सटर्नल अग्रेशन करता है या आर्म्ड रिबिलियन होता है within the country itself. Okay, so it may be noted that president declare करता है National Emergency, याद रखना, even before the actual occurrence of the war और एक्सटर्नल अग्रेशन, अगर हुआ नहीं है लेकिन उसके पहले भी जो हमारे प्रेसिडेंट हैं वो डिक्लेयर कर सकते हैं National Emergency अगर उनको लगता है कि एक पोटेंशियल इमिनेंट डेंजर है, यानी कि अगर पोटेंशियल सिचुएशन भी क्रिएट हो जाती है तो प्रेसिडेंट आपके हमारे डिक्लेयर कर देंगे कौन Emergency. अब थर्टी एट अमेंडमेंट 1975 में हुआ था, इसके अकॉर्डिंग ये वही है कि जब एक Emergency इंडिया में लगाई हुई थी तो उसके बाद जब पहली Emergency इंडिया के अंदर लगी हुई थी अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, उसका ग्राउंड अलग था, इंटरनल डिस्टर्बेंसेस था, तो उसके बाद भी आ, दूसरी Emergency को लगाया गया, तो ये थर्टी एट अमेंडमेंट उसी के लिए किया गया था। यानी कि प्रेसिडेंट ने अगर कोई प्रोक्लेमेशन किया हुआ है वो एक्सटर्नल अग्रेशन, आर्म्ड रिबेलियन के ग्राउंड्स पर, तब उसके अलावा भी प्रेसिडेंट जो है एक और प्रोक्लेमेशन कर सकता है। ओके, सो ये था। सो इसको एक्सटर्नल Emergency बोलता है क्योंकि बाहर का थ्रेट ज़्यादा है इसमें, ओके, वॉर होता है, राइट। और अगर आर्म्ड रिबेलियन पे, आर्म्ड रिबेलियन के बेसिस पे अगर ये वाली Emergency लगाई जाती है तो इसको इंटरनल Emergency बोलते हैं। ओके, तो इस तरह की Emergency जो है National Emergency, वो या तो पूरी कंट्री में भी लगाई जा सकती है, फिर उसके एक पार्ट में भी लगाई जा सकती है। ओके, सो जैसे मान लीजिए पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज़ में हमारे युद्ध छिड़ गए, तो राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर, इन इन वाले एरियाज़ में, गुजरात वाले एरियाज़ में Emergency लगा देंगे वो, ठीक है। सो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट हुआ 1976 में, सबको बताया कि प्रेसिडेंट को बता दिया गया कि operation of a national emergency to be to emergency to a specified part of the India लगा सकता है, लिमिटे लिमिटेशन लगा सकता है कि किस एरियाज तक ही आपका National Emergency रहेगा। Okay, originally constitution mention internal disturbances as the third ground. पहला क्या है वॉर, सेकंड क्या है एक्सटर्नल अग्रेशन, थर्ड क्या है इंटरनल डिस्टर्बेंस। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा हूँ मैं।
ठीक है, लेकिन ये बहुत ही वेग था और इसका बहुत ही डिफरेंट कॉनोटेशंस हो सकते हैं, वाइडर कॉनोटेशन हो सकते हैं। सो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आता है 1978 में, ठीक है। सो इसने क्या किया, आर्म्ड रिबेलियन चेंज कर, मतलब इंटरनल इंटरनल डिस्टर्बेंसेस से वर्ड शिफ्ट कर दिया आर्म्ड रिबेलियन पे, ओके, क्योंकि इसका काफ़ी मिसयूज़ हुआ था इस टर्म का, इंटरनल डिस्टर्बेंसेस का, बाय आप सबको पता है। Okay, so thus it is no longer possible to declare a national emergency on the ground of internal disturbances, ऐसा नहीं होता। ओके, अब आर्म्ड रिबेलियन होना ज़रूरी है, उसके कुछ पैरामीटर्स हैं। ओके, राइट, सो अब प्रेसिडेंट जो है however can proclaim national emergency only, ये बात नोट कर लो, only after receiving a written recommendation from the cabinet. अगर कैबिनेट ने रिटर्न में दे दिया कि यस आपको National Emergency लगानी, तब प्रेसिडेंट लगाता है, ठीक है। हालांकि, अ, 1975 पे क्या हुआ था कि इंदिरा गांधी जो प्राइम मिनिस्टर थी हमारी, उन्होंने, अ, बिना डिस्कस किए अपनी कैबिनेट से प्रेसिडेंट को, अ, इमरजेंसी लगाने के ऑर्डर दे दिए थे, ठीक है। लेकिन अब ऐसा पॉसिबल नहीं है, अब, अ, कैबिनेट का concurrence is important. Okay, so cabinet, uh, was informed of the, मतलब उसको उन, उन, उन्होंने inform he after the proclamation of the emergency किया, अ, यानी कि उस टाइम पे जो कैबिनेट थी, अ, कांग्रेस गवर्नमेंट की। सो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट ने इस, अ, सिस्टम को चेंज किया। और अभी हमने थर्टी एट अमेंडमेंट की बात करी थी, इसने क्या किया कि National Emergency जो है इसके डिक्लेरेशन को जुडिशियल रिव्यू से, अ, इम्यून कर दिया, यानी कि इस पर जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता। लेकिन, अ, इस वाले प्रोविजन को हटा दिया गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में, यानी कि आज कर सकते हैं। Okay, next, uh, further Minerva Mill case 1980 का केस है। अ, मेरी, मेरी एक सीरीज़ है important judgement that transform India की, वहाँ जाएँ, पूरा केस अच्छे से समझा रखा है। और भी केसेस हैं जो कि ऐड करता हूँ मैं टाइम टू टाइम। ओके, फिलहाल टाइम नहीं मिल पा रहा तो इसलिए वो जो चीज़ है वो सीरीज़ जो है पेंडिंग है। लेकिन जितने भी केसेस मैंने लगभग फिफ्टीन टू सिक्सटीन केसेस वहाँ पर पढ़ाए हैं डिटेल में, एक बार देखें, उससे फ़ायदा उठाएं आप। Okay, so Supreme Court held that the proclamation of national emergency can be challenged in a court on the ground of mala fide और that the declaration was based wholly on a wholly extraneous and irrelevant facts और in an obscure and a perverse. यानी कि अगर गलत तरीके से लगाई गई हो इमरजेंसी और अगर, अ, कोर्ट ने उसको उसके ग्राउंड्स को ग्राउंड्स को मैलिफाइड डिक्लेयर कर दिया, तब उस पर जुडिशियल रिव्यू भी होगा, फिर कार्रवाई भी चलेगी। ओके, नेक्स्ट आता है parliamentary approval and duration. National emergency की बात कर रहे हैं अभी तक हम। सो, अ, जब हम बात करते हैं इमरजेंसी के प्रोक्लेमेशन की, तो दोनों हाउसेज से पास कराना ज़रूरी है विद इन, याद रखना जिस दिन इमरजेंसी लगाई उसके एक महीने के अंदर इसमें, I mean within one month के अंदर ही इसका, अ, दोनों हाउस से अप्रूव कराना बहुत ज़रूरी है। ओके, ओरिजिनली ये टू मंथ्स था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, लेकिन, अ, फोर्टी फोर्थ, अ, अमेंडमेंट जो 1978 में हुआ था उसने इसको घटा करके वन मंथ कर दिया। ओके, तो वन मंथ आज वन मंथ है। ओके, अगर मान लीजिए लोकसभा सेशन में नहीं है, डिसॉल्व की हो चुकी है, तब तब क्या कंडीशन होगी? तब ये कंडीशन होगी सर एंड मैम कि जब फर्स्ट सिटिंग होता है न्यू लोकसभा या फिर जो सेशन बुलाया जाएगा लोकसभा का, उसके तीस दिन के अंदर अंदर वहाँ से अप्रूव कराना ज़रूरी है। ओके, जब तक अ, जो है राज्यसभा से पास करा लेना इज़ कंपलसरी, वो कराना काफ़ी ज़रूरी है, नहीं तो अ, आपकी इमरजेंसी ख़त्म मान दी जाएगी, रद्द मान दी जाएगी। अगर फिर दोनों हाउसेज ने इसको पार्ल मतलब पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज ने अगर इसको अप्रूव कर दिया, तब छः महीने तक ये आगे कंटिन्यू रहेगी एंड फिर इसको इनडेफिनेट पीरियड कितने भी बार आप जो है आ, करा सकते हैं, लेकिन हर सिक्स मंथ्स में इसको क्या करेंगे, एक्सटेंड करना पड़ेगा। ओके, मतलब अप्रूव कराना पड़ेगा। So this provision for periodical parliamentary approval was added by, ये भी फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग ही जो है किया गया। तो ये सब अरेंजमेंट्स किए गए। Forty fourth amendment is very important, इसने काफ़ी कुछ प्रोटेक्ट किया है इमरजेंसी के अगर पर्सपेक्टिव से देखें तो। इसके पहले क्या होता था अमेंडमेंट के पहले कि अगर एक बार पार्लियामेंट ने पास कर दी तो जब तक कैबिनेट जाएगी, जब तक जो है बिना अप्रूवल के ये इन प्रैक्टिस रहेगा। Okay, so however if the dissolution of the Lok Sabha takes place during the period of the six months without approving uh, the further continuance of the emergency, then the proclamation survives until the 30 days from the first sitting of the Lok Sabha बता दिया। अब इसको पास कैसे कराएं भाई? अब देखो इसका रेजोल्यूशन जो है Emergency का या फिर इसके कंटिन्यूएशन का, तो दोनों हाउसेज में इसको स्पेशल मेजोरिटी से पास कराना काफ़ी ज़रूरी है। ओके, सो जो टोटल मेंबरशिप है उसकी मेजोरिटी ऑफ द हाउस हो या फिर majority of not less than two third of the member present and voting. Second, यहाँ पर special majority was introduced by the forty fourth amendment nineteen seventy eight. ठीक है, इसके पहले तो सिंपल मेजोरिटी से ही पास करा करके ले जा सकते थे। अब इसको हटाना थोड़ा सा ईजी है, कैसे कि प्रेसिडेंट कभी भी हटा सकता है इसको, कभी भी चाहे रिवोक कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए चाहिए कैबिनेट का और जो आपका एग्जीक्यूटिव है उनकी रिटर्न में। ओके, लेकिन इसमें पार्लियामेंट का अप्रूवल नहीं है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसलिए टाइम बच सकता है। ठीक है, इसको हटा एंड टू एंड सकते हैं। सो फर्दर प्रेसिडेंट ने अगर मान लीजिए लोकसभा ने रेजोल्यूशन पास कर दिया कि अब इसका कंटिन्यूएशन को डिसअप्रूव करें, तब ये हटा सकते हैं। ठीक है, सो ये बेसिकली ये चीज़ें ऐड की गई फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट में। इसके पहले क्या होता था कि proclamation could be revoked by the president on his own and the Lok Sabha has no control in this regard, यानी कि सारी पावर प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट के पास, क्योंकि वही तो कहेंगे ना प्रेसिडेंट से हटाने को, इसलिए।
सो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट ने क्या किया कि one tenth of the total number of the members of the Lok Sabha give a written notice to the speaker और द प्रेसिडेंट, अगर हाउस सेशन में नहीं है। A special sitting of the house should be held within 14 days for the purpose of considering a resolution disapproving the continuation of the proclamation. इसमें यह कहा गया है कि ए-, एक मतलब one tenth member of the parliament, of the Lok Sabha, sorry Lok Sabha, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, one tenth member of the Lok Sabha written में देंगे स्पीकर को कि, अ, चौदह दिनों के अंदर इसको एक स्पेशल सिटिंग बुलाई जाए इसके लिए, ठीक है, फॉर द, ताकि इस रेजोल्यूशन को कंसिडर किया जाए कि अब Emergency को रखना है कि नहीं रखना। देखो यहाँ पर दो चीज़ दे रखी है, वो डिफरेंस है, ओके। सो पहला तो है आपका रेजोल्यूशन ऑफ डिसअप्रूवल, यानी कि इसको अब कंटिन्यू नहीं रखना। Second resolution approving the continuation, ये डिफरेंस है, है ना। अब कैसे, <clears throat> पहला जो फर्स्ट वन है is required to be pass by Lok Sabha only, यानी कि डिसअप्रूवल तो सिर्फ लोकसभा से भी करा सकते हो, लेकिन सेकंड जो है उसके लिए दोनों हाउसेस से पास कराना पड़ेगा, यानी कि जब आपको इसको कंटिन्यू कराना है तो, ओके। सेकंड जो फर्स्ट है वो सिंपल मेजोरिटी से भी हो सकता है, यानी कि जो, अ, हम कह, हम कह रहे हैं कि हटाना है, कंटिन्यू नहीं रखना है, ओके, डिसअप्रूव करना है Emergency को, तब आप जो है सिंपल मेजोरिटी से इसको पास करा लो, हो जाएगा। वाइल, अ, जो सेकंड है उसमें स्पेशल मेजोरिटी चाहिए इम्पोज करने के लिए, सिंपल है। अब इफेक्ट क्या होता है, इफेक्ट देख लो भैया National Emergency के, बहुत ही drastic and wide ranging effect होता है पॉलिटिकल सिस्टम में। पहला, सेंटर स्टेट के रिलेशंस बदल जाते हैं काफ़ी हद तक, एंड, uh, लोकसभा की लाइफ एंड स्टेट असेंबलीज की लाइफ जो है एक्सटेंड हो जाती है या फिर कम हो जाती है, वो देखेंगे। एंड, uh, फंडामेंटल राइट्स पे इफेक्ट होता है। सो, पहला देखते हैं कि जब भी इस तरीके का, uh, कुछ National Emergency लगता है, आप सब इंडिया तो एक्सपीरियंस किया हुआ है। सो नॉर्मल फैब्रिक क्या है सेंटर स्टेट का कि, uh, बेसिकली मैंने समझाया हुआ है ये, ठीक है, सेंटर स्टेट रिलेशन अपन ने कवर कर लिए, तो वो लेसन आप जा करके एक बार अच्छे से देखना, ओके। सो इसमें, अ, बेसिक चेंजेस हो जाते हैं। So this can be studied, uh, under the three heads. हम देखेंगे executive, uh, legislative and financial relations हमने पढ़ चुके हैं। आज हम देखेंगे इन पर इम्पैक्ट क्या होता है National Emergency का। तो पहला, National Emergency के टाइम पे जो सेंटर की एग्जीक्यूटिव पावर है ना, वो, अ, एक्सटेंड कर जाती है कि अब स्टेट के भी, अ, मतलब स्टेट की लिस्ट से रिलेटेड मैटर हुए, सब्जेक्ट से मैटर हुए, तो सेंटर बहुत ही ईजिली उनको डायरेक्ट कर सकता है। और या नॉर्मल टाइम में क्या होता है कि सिर्फ जो सेंट्रल लिस्ट है उसी से रिलेटेड बातों को वो जो है स्पेसिफाइड मैटर्स में ही यहाँ पर क्या कर सकते हैं, स्टेट को डायरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो National Emergency में सेंटर जो है एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टिव्स भी इशू कर सकता है स्टेट को कोई भी मैटर में, ओके। अ, यानी कि वो स्टेट पे मतलब ऑर्डर ही मानो आप, ऑर्डर ही है वो, ठीक है। So state government are brought under the complete, remember the word complete control of the government of the centre.
ठीक है। हालाँकि उनको हटाया नहीं जाता, जो सीएम है, जो कैबिनेट है, जो मंत्रिमंडल है, वो सब वहीं पे रहते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, उनको हटाया नहीं जाता, बट जो ओवरऑल पावर है वो किसी के पास आ जाती है, ऑफ कोर्स सेंटर के पास। ओके, सो लेजिस्लेटिव पावर की बात अगर हम बात करें, सो पार्लियामेंट किसी भी मैटर पे, सब्जेक्ट लिस्ट हो, कॉन्करेंट लिस्ट हो, सेंट्रल लिस्ट हो, उस पर अब जो है National Emergency के टाइम पे लॉ बना सकती हैं। ओके, ऑल्दो जो लेजिस्लेटिव पावर स्टेट लेजिस्लेचर है उसको हटाया नहीं जाता, उसको सस्पेंड नहीं किया जा सकता। मैंने बताया आपको भी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रहते हैं, एमपीज एमपीज रहते हैं वहाँ पे, I mean MLAs. So it become subject to overriding power of the parliament. अगर वहाँ पर किसी ने कुछ लॉ बनाया, ऐसा नहीं है कि National Emergency के टाइम पे स्टेट असेंबलीज सिटिंग नहीं होगी, अगर होती भी है, कानून बनता भी है और पार्लियामेंट ने इसको चेंज करना चाहा तो पार्लियामेंट का लॉ प्रिवेल करेगा। ओके, नॉर्मल टाइम में ऐसा नहीं होता। अब जो भी लॉज पार्लियामेंट ने बनाए है ना स्टेट लिस्ट पर, तो जब National Emergency खत्म हो जाएगी ना, उसके छः महीने के बाद ये लॉज भी खत्म हो जाएँगे, याद रखना। ओके, अब आप मुझसे क्वेश्चन पूछो कि सर अगर बताएँ आप मुझे कि अगर National Emergency है और पार्लियामेंट सेशन में नहीं है, यानी कि लोकसभा राज्यसभा नहीं है, तो अब कानून कौन बनाएगा? सिंपल बात, प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस इशू कर देगा किसी भी मैटर पे, किसी भी मैटर स्टेट का सब्जेक्ट हो तो उस पर जो है प्रेसिडेंट से इशू करवा लेंगे। ठीक है, सो ये बात है। अब पार्लियामेंट जो है सेंटर को भी डायरेक्ट ड्यूटीज़ प्रोवाइड कर सकती हैं और सेंटर के जितने भी ऑफिसर्स हैं और अथॉरिटीज़ हैं उनको भी डायरेक्ट कर सकती हैं कि यूनियन लिस्ट के आउटसाइड के जितने भी मैटर्स हैं वो आपको टैकल करना है, तो इस तरीके से डायरेक्शन उनको दिया जाएगा। एंड क्योंकि ये टाइम है National Emergency का। Okay, so forty second amendment जो था 1976 में, उसने क्या किया कि दो कॉन्सिक्वेंसेस हुए इसके, जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव की हमने बात करी कि ये सिर्फ उन स्टेट्स तक ही नहीं रहेगा जिस स्टेट में इमरजेंसी है, बल्कि ये जो है दूसरे स्टेट्स तक भी इम्प्लीमेंट होगा, है ना। अब फाइनेंशियल रिलेशंस की बात करते हैं तो प्रेसिडेंट जो है वो ही वो मॉडिफाई कर सकते हैं जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेवेन्यूज़ होते हैं ना, टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ या फिर दूसरे जो स्टेट्स का शेयर है जो सेंटर प्रोवाइड करता है, तो उसको मॉडिफाई कर सकता है कौन? प्रेसिडेंट। इसका मतलब यह है कि प्रेसिडेंट या तो उसको रिड्यूस कर देगा या फिर कैंसिल कर देगा जो ट्रांसफ़र होगा जो सेंटर से स्टेट को दिया जाता है। ओके, तो such modification continues till the end of financial year. ठीक है, so yes, in which the emergency ceases to operate. तो जब तक रहेगा, जिस साल इमरजेंसी हटाई गई उस साल के फाइनेंशियल ईयर के एंड तक ये इंप्लीमेंट रहेगा। Also every such order of the president has to be laid before the houses of the parliament, ये ज़रूरी है। देखिए अच्छे से ये लेक्चर्स बड़े इसलिए हो जा रहा है क्योंकि अच्छे से पढ़ रहे हैं हम। ओके, सो कुछ छूटे ना। अब ये देखें कि life of Lok Sabha and state assemblies पे क्या इम्पेक्ट पड़ता है कि इसमें क्या होगा कि जिस साल National Emergency लगाई है, अगर उस साल लोकसभा के पाँच साल पूरे हो गए तो उससे एक्सटेंड पे जा कर के पार्लियामेंट जो है एक साल तक का टाइम एक्सटेंड करा सकती है कितनी भी बार, ठीक है, एनी लेंथ ऑफ टाइम जब तक National Emergency रहेगी। लेकिन जिस वक्त National Emergency हट गई उसके छः महीने के अंदर अंदर इलेक्शन कराना ज़रूरी हो जाते हैं नई लोकसभा के। सो, जैसे फिफ्थ लोकसभा 1971 से 1977 तक के, ठीक है, तो दो दो बार ये जो एक्सटेंड हुआ टाइम एक एक साल तक, ओके। जैसे 1975 में ख़त्म होना था तो 76 एंड 77, राइट। सेम होता है in case of state legislative assemblies. अब यहाँ पर देखो कि फंडामेंटल राइट्स पे क्या इंपैक्ट होता है। आर्टिकल 358 एंड 359 के बारे में बात करेंगे आगे थोड़ा सा। सो, uh, इसमें बेसिकली डिटेल में आगे बात करेंगे डिफरेंसेस क्या है। सो, इसमें डिस्क्राइब है कि effect of national emergency on the fundamental rights पता चलेगा इनसे, ठीक है। सो 358 किससे डील करता है? With the suspension of the fundamental rights guaranteed by article 19, है ना। और जो आपका आर्टिकल 359 है वो डील करता है सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, जो कि article except those article guaranteed by the article 20 and 21, यानी कि इसके अलावा सारे फंडामेंटल राइट हटाए जाएंगे आपके अंदर आर्टिकल 359। पूरे fundamental rights, directive principle, fundamental duties, ये सब जो है करा दिए कंप्लीट, जा करके देखो, okay. So suspension of fundamental rights under article 19, ये देखें सबसे पहले तो आर्टिकल 358 के अकॉर्डिंग होता है इसका, ठीक है। जब भी National Emergency लगाई जाएगी तो छः फंडामेंटल राइट जो आर्टिकल 19 के अंदर आते हैं वो ऑटोमेटिकली ख़त्म, ओके, ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएंगे। कोई सेपरेट इशू ऑर्डर नहीं या फिर इशू नहीं करना कोई ऑर्डर, ठीक है। जब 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 तक National Emergency ऑपरेशन में रहेगी, state is free state is freed from the restriction imposed by article 19, ठीक है, ये एक है। इसमें क्या होगा देखो, state can make any law और can take any executive action अगर अगर uh, कोई भी सिक्स फंडामेंटल राइट्स का जो कि गारंटी आर्टिकल 19 करता है तो उसको अब्रिज करने पर कोई भी एग्जीक्यूटिव एक्शन ले सकता है स्टेट। कोई भी लॉ या फिर एग्जीक्यूटिव एक्शन को चैलेंज नहीं किया जा सकता कि uh, हमारा ये वाला फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया इस ग्राउंड पे, ओके। जिस वक्त National Emergency को हटा दिया जाएगा उसी वक्त आपके आ, पूरे आर्टिकल 19 के जितने भी फंडामेंटल राइट्स रिवाइव हो जाएंगे और वापस से कम इनटू फोर्स, और जितने भी लॉ बनाए गए आर्टिकल 19 से रिलेटेड वो सब भी खत्म हो जाएंगे जिस वक्त आपकी National Emergency खत्म हो गई, ओके। लेकिन जितनी भी घटनाएं Emergency के टाइम पे होती है तो उसकी कोई रेमेडी नहीं हो सकता, ठीक है, Emergency के टाइम पे भी और Emergency खत्म होने के बाद भी। यानी कि अगर कोई लेजिस्लेटिव या एग्जीक्यूटिव एक्शन होता है ड्यूरिंग the Emergency, उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता कि इस तरीके के क्राइम किए गए हैं हमारे खिलाफ ड्यूरिंग the Emergency, okay.
एंड आई थिंक मैं पर्सनली फील करता हूँ कि यहाँ पर जो है थोड़े से हमको अमेंडमेंट करने की काफ़ी ज़रूरत है। अब फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट ने क्या किया, ये जो basically scope of article 358 है जो कि फंडामेंटल राइट्स को अब्रिज करता है अंडर आर्टिकल 19, इसको रेस्ट्रिक्ट करने के लिए जो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट आया, पहला इसने क्या किया कि ये जो जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं अंडर आर्टिकल 19 के अंदर सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं, सिर्फ और सिर्फ जब भी सस्पेंड होंगे जब National Emergency किस ग्राउंड पे लगाई जाएगी, वॉर और एक्सटर्नल अग्रेशन, ठीक है, एंड नॉट मेंशन करना not on the ground of armed rebellion. अगर emergency war and external aggression के ग्राउंड पर लगाई गई हैं तभी आपके आर्टिकल 19 के सारे लॉ राइट्स खत्म होंगे, सस्पेंड हो जाएंगे। Okay, secondly only those laws which are related with the emergency, जो लॉज इमरजेंसी से रिलेटेड है सिर्फ उन्हें ही प्रोटेक्शन दिया जाएगा, यानी कि इसको चैलेंज नहीं, नहीं किया जा सकता, बाकी अदर लॉज को किया जा सकता है। ओके ओके ठीक है। Also the executive action taken only under the under such a law is protected. तो आ, हमने आर्टिकल 358 का जो रिस्ट्रिक्शन है सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स वो डिस्कस किया। अब इसके अंदर देखते हैं कि जो आर्टिकल 359 के अंदर सस्पेंशन होता है फंडामेंटल राइट्स का, तो ये प्रेसिडेंट को अथोराइज करता है कि right to move any court for the enforcement of fundamental rights during the national emergency. देखो इस वाले इसके लिए कहा जाता है कि ये आपके फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड नहीं कर रहा, बट उनके इन्फोर्समेंट को लेकर के आप जो है यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है। यानी कि अगर आप कहते हैं हमारे ये वाले फंडामेंटल राइट्स जो है वायलेट हो रहे हैं तो आप कोर्ट नहीं जा सकते, उस टाइम पे अलाउड नहीं होता वो, ठीक है, उसकी मान्यता नहीं होती। सो एज सच आपकी इमरजेंसी, आपकी फंडामेंटल राइट्स को नहीं हटाया जा रहा, बस उनका इन्फोर्समेंट को हटाया जा रहा है। ओवरऑल बात तो वही है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि ये जो राइट्स है वो थियोरेटिकली तो अलाइव है, but right to seek remedy suspend. Okay, यानी कि उनको पाने का अधिकार तो खत्म ही हो गया। प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के अंदर इसके बारे में मेंशन होगा जितना भी कुछ है कि, कि मतलब कौन से राइट्स आपके हटा दिए गए हैं या फिर इस तरीके से उनको कितने टाइम तक रखना है, तो ये सब मेंशन होता है उसी के अकॉर्डिंग। ओके, इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ये सब भी वही लिखा है कि अगर मान लीजिए फंडामेंटल राइट्स, अगर स्टेट कोई एग्जीक्यूटिव एक्शन लेता है, लॉ बनाता है फंडामेंटल राइट्स से स्पेसिफाइड करने या फिर उसको अब्रिज करने के लिए, तो उसको चैलेंज नहीं किया नहीं किया जा सकता ऑन the ground of कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है ये सब। अब फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट ने जिस तरीके से 358 का रेस्ट्रिक्ट किया था, इसी इसको भी किया। कैसे? पहला कि प्रेसिडेंट can not suspend the right to move court for the enforcement of the fundamental rights, जो कि बेसिक है, गारंटीड बाय आर्टिकल 20 एंड 21, यानी कि इनको एक्सक्लूड कर दिया गया आर्टिकल 20 एंड 21, इसको जो है राइट टू सीक का आपको राइट है okay so in other words right to protection in respect of conviction of offence यानी कि आर्टिकल ट्वेंटी यानी कि अगर आपको कोई ऑफेंस किया है तो उसका कन्विक्शन उस कन्विक्शन का रिस्पेक्ट करना ये आपका फंडामेंटल राइट है okay second right to life and personal liberty article twenty one के अंदर, इसके अंदर तो ये हमेशा इन्फोर्स इन्फोर्स में रहेंगे during the time of national emergency okay second क्या चेंज किया? सेकंड ये चेंज किया सर एंड मैम कि सिर्फ वो लॉज जो इमरजेंसी से रिलेटेड है उन्हें प्रोटेक्ट किया जाएगा फ्रॉम बीइंग चैलेंज्ड यानी कि चैलेंज करने से बाकी सारे अदर लॉज को चैलेंज किया जा सकता है ओके अब यहाँ पर डिफरेंस देख लो आर्टिकल 358 और 359 में क्या डिफरेंसेस हैं। पहला जो 358 है, ठीक है, वो कन्फाइन करता है फंडामेंटल राइट्स को अंदर आर्टिकल 19 ये मैंने आपको बता दिया। एंड जो आर्टिकल 359 है ये आपके सारे फंडामेंटल राइट्स जिनके इन्फोर्समेंट प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के अंदर मेंशन होगा ओके आई मीन इनका सस्पेंशन ठीक। सेकेंड आर्टिकल 358 जो है वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड कर देता है आर्टिकल 19 को और उसके अंदर जो छः राइट्स हैं, ठीक है। चलो कोई मुझे बता सकता है कि आर्टिकल 19 के अंदर की जो छः राइट्स हैं, जो फंडामेंटल राइट्स है, बेसिक राइट्स है बहुत ही, तो वो मैंने समझाया हुआ है, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो अच्छे से okay. On the other hand हम बात करें तो आर्टिकल 359 तो ऑटोमेटिकली ये नहीं होता है फंडामेंटल राइट, इसके लिए प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंशियल ऑर्डर निकालना पड़ेगा और प्रेसिडेंट कर सकता है उसको, ठीक। उसमें भी एक्सक्लूड कर दिया आर्टिकल 20 और 21 को, जैसा अब मैंने बताया आपको फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में। सो आर्टिकल 358 की अगर हम बात करें सो ये सिर्फ एक्सटर्नल Emergency के केस में लगा हटाया जा सकता है आर्टिकल 19 की जितने भी राइट्स हैं उनको, और इंटरनल Emergency के नहीं हटा सकता। इंटरनल Emergency मैंने समझा दिया आपको कि आर्म्ड रिबेलियन के ग्राउंड पर लगाएंगे तो इसको इंटरनल Emergency बोल देंगे, सिंपल। सॉरी आर्टिकल 359 में क्या डिफरेंस है कि ये एक्सटर्नल Emergency के टाइम पे भी लगाई हटाई जा सकते हैं वाले राइट्स एंड इंटरनल Emergency के टाइम पे भी। नेक्स्ट आता है कि आर्टिकल 358 ये फंडामेंटल राइट्स बेसिकली आर्टिकल 19 के अंदर entire duration of the emergency के लिए रहता है, लेकिन आर्टिकल 359 ऐसा नहीं है। आर्टिकल 359 में जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के अंदर मेंशन होगा कि इतने टाइम तक या फिर Emergency के इतने टाइम तक इतने ड्यूरेशन तक ये आपका सस्पेंशन रहेगा इन फंडामेंटल राइट्स पे, तो वो मेंशन होगा, ठीक है। ठीक, आर्टिकल 358 जो है वो पूरी कंट्री में एक्सटेंड किया कर सकते हैं, लेकिन जो आपका आर्टिकल 359 है जो रेस्ट्रिक्शन करता है आर्टिकल सारे फंडामेंटल राइट्स पर, तो वो सारे कंट्री पे भी लगाया जा सकता है और एक पार्ट पे भी लगाया जा सकता है, ओके। आर्टिकल 358 जो है वो आर्टिकल 19 को कम्प्लीटली सस्पेंड कर देता है, लेकिन आर्टिकल थर्टीन आर्टिकल 359 ऐसा नहीं करता। ये आ, Basically does not empower to suspension. मैंने कहा ना आर्टिकल 20 और 21 को नहीं हटा सकता आर्टिकल 359 भी, ठीक। एंड article 358 की बात करें वापस से, तो state to make in any law, ये स्टेट को अलाउ करता है कि कोई भी लॉ जो आप बनाएँ एंड या फिर कोई भी एग्जीक्यूटिव एक्शन लें inconsistent with the fundamental rights under article 19, ठीक है। लेकिन 359 जो है वो स्टेट को इनेबल करता है टू मेक एनी लॉ और take any executive action inconsistent with those fundamental rights whose enforcement is suspended by the presidential order. Simple सी चीज़ें हैं, बहुत ही कॉमन सेंस की बात है कि जो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट मतलब सस्पेंड करने का ऑर्डर प्रेसिडेंट ने दिया उसी पर ही जो है लॉ बना सकते हैं। तो हम, हमने ये तो देख लिया कि इनके डिफरेंस क्या है, सिमिलैरिटी देख लो कि both provide immunity from challenge to only those laws जो कि इमरजेंसी से रिलेटेड है, ठीक है, ना कि अदर लॉज से। तो ये एक सिमिलैरिटी है। And also the executive action taken only under such a law protected by the both article. अब देखते हैं कि डिक्लेरेशन ऑफ National Emergency कितनी बार किया गया। 1962 में किया, 1971 में किया एंड 1975 में किया। ओके, सो तीन बार लग चुका है अभी तक। सो, पहली बार लगा 1962 अक्टूबर मंथ में, चाइनीज़ अग्रेशन जो निफा एरिया में हुआ था, हमारा नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी जो कि आज अरुणाचल प्रदेश हम कहते हैं, ठीक है। सो इस एरिया में चाइना का अग्रेशन काफ़ी ज़्यादा था एंड एक झड़प भी हुई थी हमारी काफ़ी बड़ी। सो नाइनटीन, ये कब तक रहा इनफोर्स? 1968 तक, ठीक है। तो काफ़ी लंबे टाइम तक ही रहा, 6 से 7 साल। हेंस एक फ्रेश प्रोक्लेमेशन लाया गया was not needed at the time of war against the Pakistan in 1965, ठीक है। देखो 1965 में पाकिस्तान से भी झड़प हुई तो उसके टाइम पे कोई नया लेकर के नहीं आई है, उसी को कंटिन्यू रखा, ठीक है। सेकंड टाइम कब हुआ? 1971 में, ठीक। सेकंड Emergency कब लगाई गई? 1971 में, जब पाकिस्तान ने अटैक कर दिया इंडिया के ऊपर, है ना, और कुछ भी नहीं हुआ, पिटाई हुई पाकिस्तान की बुरी तरह। So even when this emergency was in operation, एक थर्ड प्रोक्लेमेशन और लेकर के आया गया National Emergency का जून 1975 में, ठीक है। अब both the second and the third proclamation was revoked in March 1977, हटा दिया गया, फिर आपके इलेक्शन होते हैं 6 महीने के अंदर, ठीक है। अब जो फर्स्ट टू प्रोक्लेमेशन थे 1962 और 1971 का, were made on the ground of external aggression. ये जो तीनों ले लिए गए ना, इसके अंदर जो स्टार्टिंग के दो थे ना, 1962 एंड 1971, ठीक है, तो ये एक्सटर्नल अग्रेशन के ग्राउंड पे लगाए गए थे। लेकिन जो थर्ड लगाया गया था ना 1975 का, जो सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल है, वो इंटरनल डिस्टर्बेंसेस पे लगाया गया था उसके ग्राउंड पे। सो, जो 1975 की Emergency थी वो इतनी कंट्रोवर्शियल हुई कि बहुत ही वाइड स्प्रेड क्रिटिसिज्म हुआ कि इमरजेंसी पावर का मिसयूज़ हुआ है। तो फिर इलेक्शन होते हैं और कांग्रेस पार्टी जो इंदिरा गांधी जी की थी वो हार चुकी होती है और जनता पार्टी पावर में आती है, ठीक है। तो फिर यहाँ पर शाह कमीशन को बिठाया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, और ताकि National Emergency के टाइम पे किए गए चीज़ों को इन्वेस्टिगेट किया जा सके, ठीक है। So commission did not justify the declaration of the emergency. वो कहता है कि नहीं, इमरजेंसी लगाना कोई ज़रूरी नहीं था उस टाइम पे, हाँ ठीक है। Hence forty fourth amendment act को इनेक्ट किया गया 1978 के अंदर। जितने इसने चेंजेस किए वो हमने देखे अभी तक और आगे भी करेगा। To introduce the number of safeguard against the misuse of the emergency provision, इसी के लिए ये लाया गया था। नेक्स्ट लेसन में देखेंगे प्रेसिडेंट रूल, जिसको डिटेल में हम देखेंगे और कंप्लीट करेंगे। ओके, सो जब तक के लिए stay tune and have a nice day, and please revise करते रहो एंड शेयर तो करना ही है आपको, ठीक है। सो लाइक कर देना अगर पसंद आता है तो, ठीक है। सो मिलते हैं अगले लेसन में, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day.